आप सभी को मेरा नमस्कार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे देश भर में करोना के केसेज बढ़ रहे हैं देश के कोने कोने में, हर राज्य में ओक्सीजन की डिमांड बढ़ रही है दवाईयों की डिमांड बढ़ रही है वैक्सिन की डिमांड बढ़ रही है और जगे जगे इनकी कमी महसूस हो रही है पिछले कुछ दिनों से दिल्ली में भी ऑक्सीजन की काफी ज़्यादा अफरा तफरी मची हुई है कभी इस hospital में oxygen की कमी हो गई, कभी उस hospital में oxygen की कमी हो गई, इस hospital में दो घंटी की oxygen बच गई मैंने खुद रात रात भर अस्पतालों में oxygen का इंतिजाम कराने में गुजारी है कि कहीं किसी अस्पताल में oxygen की कमी से कहीं मौत नहीं हो जानी चाहिए केंद्र सरकार हर राज्य को ओक्सिजन का कोटा तै करती है देश भर में जितनी भी ओक्सिजन बनती है केंद्र सरकार तै करती है कि इस राज्य को इतनी ओक्सिजन मिलेगी इस राज्य को इतनी ओक्सिजन मिलेगी अब दिल्ली को कितनी ओक्सिजन चाहिए दिल्ली सरकार ने अपना एक estimation लगाया जिसके हिसाब से दिल्ली को रोजाना 700 टन oxygen की जरूरत है केंदर सरकार ने हमारा कोटा कल तक 388 टन तै किया हुआ था ये कोटा कल शाम को बढ़ाके 480 टन कर दिया है केंदर सरकार ने इसके लिए हम केंदर सरकार के बहुत बहुत आभारी हैं हलांकि हमें और भी और भी काफी oxygen चाहिए लेकिन केंदर सरकार ने जितना भी बढ़ाया है उसके लिए हम उनका बहुत बहुत शुक्रियादा करते हैं अब केंदर सरकार ये भी तैक करती है कि जो आपके कोटे की ऑक्सीजन है वो कौन सी कमपनी देगी जैसे दिली में तो ऑक्सीजन बनती नहीं है दिली की सारी ऑक्सीजन दिली के दूसरे रजों से दिली के बाहर के दूसरे रजों से आती है तो केंदर सरकार तैक करती है कि फ खलाने राज्जी की ये कमपनी आपको इतने किलो अक्सिजन देगी, मालो राजस्थान की ये कमपनी आपको इतने किलो देगी, हर्याना की ये कमपनी आपको इतनों किलो देगी, तो केंद्र सरकार कमपनिया तै करती है कि कि किस कमपनी से दिल्ली को अपने कोटे की अक्सिज नानी थी वो भीजनी रोग दी राज्जों ने कहा कि पहले हम अपने रज्जे में इस्तेमाल करेंगे दिल्ली का कोटा भी हम इस्तेमाल करेंगे दिल्ली के जो ट्रक हैं वो जानी नहीं देंगे लेकिन मैं केंद्र सरकार का और दिल्ली हाई कोट का शुक्रियादा करना चाह पिछले दो तीन दिन के अंदर उन्होंने हमारी बहुत मदद की है जिसकी वज़े से अब ऑक्सिजन दिल्ली पहुँचने लगी है जो जो दिक्कते आ रही थी हम लगातार पिछले दो दिन से एक एक मिनिट टू मिनिट मैं खुद मनीश जी मैं हमारे सारे ओफिसर्ज केंद एक केंद्री मंत्री को हमने फोन किया और उन्होंने तुरंत वहां पे बात करके उस ट्रक को वहां से चुड़वाया हम लगातार संपर्क में हैं एक एक ट्रक को अस्पताल पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं हम सब लोग 24 घंटे काम कर रहे हैं सो ही नहीं है हाई कोट और केंद्र सरकार से जो मदद हमें मिली है उसके लिए तहे दिल से हम उनका शुक्रियादा करना चाहते हैं जो कोटा हमारा बढ़ाया गया है अभी ऑक्सीजन का उसमें उडिसा से काफी ऑक्सीजन आनी है तो बढ़े हुए कोटे की ऑक्सीजन को भी दिल्ली पहुंचने में क आया था मैंने आपको बोला था कि ये छे दिन का जो lockdown है ये छे दिन हम आराम नहीं करने वाले हम 24 घंटे काम करेंगे इन 6 दिनों को हम इस्तिमाल करेंगे दिली के health infrastructure को और सुद्रड करने के लिए इन 6 दिनों में दिली में जो oxygen की कमी है उसको ठीक करने के लिए दिली में जो health infrastructure को और improve करने के लिए इस lockdown के 6 दिन जो हमें मिले हैं इन 6 दिनों में हम पूरी कोशिश कर रहे हैं एक और बात यह बहुत बड़ी आपदा है इस आपदा में अगर हम सारे लोग हर्याना, पंजाब, तमिनाडू, गुजरात, पश्चिम, बंगाल इसमें बट गए तो भार नहीं बचेगा, इस वक्त हमें एक दूसरे की मदद करनी है, हमें भारतिय बनना है, हमें इनसान बनना है, देश के लोग आज सभी ने उस चैनल पे देख रहे हैं कि दिल्ली में आने वाला ट्रक किसी और राज्ये ने रोक दिया, मध्यपरदेश में जाने वाला ट्रक भल राज्ये ने रोक दिया, यहे तो ठीक नहीं है, लोग ये नहीं चा देख देख चाहते, देख डेश के लोग आज ये देखना चाते हैं कि दिल्ली ने किसी दूसरे राज्ये की मदद कैसे करी, उत्तर प्र देश ने किसी राज्ये की कैसे मदद की, हम एक साथ मिल के वाला बिहार की मदद करें, बिहार वाला गुजरात की मदद करें, हम सारे लोग अगर एक दूसरी की मदद करेंगे, तब भी तो भारत बचेगा, और अगर इतनी मुश्किल घड़ी में भी हम सारे एक दूसरे से लड़ने लग गए तो, अगर भारत राज्यों में बट गया इस समय, तो फिर भारत को कौन बचाएगा? मैं सभी राज्य सरकारों से कहना चाता हूँ कि दिल्ली का मुख्यमंत्री होने के नाते मेरे से जो बन पड़ेगा मेरे हाथ में जो होगा आप मुझसे मांगिये मैं दूँगा पूरे देश की मदद करेंगे अगर दिल्ली में हमारे पास ऑक्सीजन जरूरत से ज़्यादा होगी तो हम दूसरे राज्यों को ऑक्सीजन देंगे अगर हमारे पास किसी दवाई की ज़्यादा मात्रा होगी तो वो भी हम दूसरे राज्ये के साथ बाटेंगे और जब दिल्ली में करोना कम होगा और किसी दूसरे राज्य में डॉक्टर्स की जरूरत हुई हमाँ डॉक्टर्स भी भेजेंगे हम सभी भारतवासी हैं हम अपने देशवासीयों की मदद करेंगे सभी राज्यों की मदद करेंगे क्योंकि ये बिमारी कोई बौडर देखके नहीं फैलती मैं उमीद करता हूँ कि इसी भावना के साथ हम सभी मिलके एक साथ सारी सरकारें केंद्र सरकार सारी रज्य सरकारें हम मिलके काम करेंगे एक भारत बनके काम करेंगे करोना को हराने के लिए हमें पूरी दुनिया के सामने दिखा देना है कि विश्व में सबसे ज़ादा COVID cases भारत में होने के बावजूद कैसे भारत के लोगों ने, यहां की सरकारों ने मिलके कैसे इस आपदा से लड़ाई की कैसे हमने सारा प्रबंदन किया भारत के लोग दुनिया को दिखा देंगे कि कैसे एक साथ मिलके इस खतरनाक बिमारी को हमने हराया